हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं director of education GNCT of Delhi की worksheet number 79 जो कि Class 9 के लिए है। सब्जेक्ट आपका Social Science है, हिस्ट्री के चैप्टर नंबर 3 से है, जिसकी डेट है 3 February 2022। आप अपना नेम एंड अपनी क्लास टीचर का नेम लिखेंगे। आज हम अपना chapter Nazism and the rise of Hitler का पार्ट 4 करेंगे, जिसमें हम हिटलर का मतलब हमने लास्ट वर्कशीट में पढ़ा था कि हिटलर को प्रेसिडेंट ने रूल्स दे दिए थे कि वही अब अपना अपने हिसाब से पूरे जर्मनी को कंट्रोल करें। तो हिटलर का जर्मनी में कैसे रूल था वो हम देखेंगे आज की वर्कशीट में। तो उसने स्पेशल सर्विसेज और सिक्योरिटी फोर्स अपने कंट्रोल में लिया है, अपनी ऑर्डर सोसाइटी बनाई और इसके अलावा भी उसने क्या किया, उसने रेगुलर पुलिस जो ग्रीन यूनिफॉर्म में थी ऐसे फॉर्म करे, यानी स्टॉर्म ट्रूपर्स बनाए। उसने गेस्टापो यानी सीक्रेट पुलिस बनाई। उसने एसएस यानी प्रोटेक्शन स्क्वाड्स भी बनाए और क्रिमिनल पुलिस और सिक्योरिटी सर्विस बनाई यानी एसडी। ये कुछ अनकंट्रोल पावर्स ही, यानी इनमें ऐसी पावर्स दे दी, इन सारी जो संस्था बना दी, संगठन बना दिए जो कि could now be deported, यानी वो किसी को भी अरेस्ट कर सकती थी, किसी को भी टॉर्चर कर सकती थी, चैम्बर में ले जा सकती थी और send to construction concentration camps और किसी को भी कंसंट्रेशन कैंप में भेज सकती थी। ये सारे उन्हें पावर दे दी गई ऐसा इन सबको, S A, S D, S S को। Hitler pulled out of the League of Nations in 1933, reoccupied Rhineland and integrated Austria and Germany 1938. फिर हिटलर था वो लीग नेशन में 1930 में जी, जीता और उसने रिनलैंड और ऑस्ट्रिया को फिर से पाना चाहा, तो उसने वहाँ पे लड़ाई छेड़ दी और इस ये स्लोगन कहा उसने, one people one empire one leader, यानी एक इंसान एक जो शासन है और एक लीडर होगा। He then globe the Sizuliviska in September 1939. He invaded Poland which started a war with France. अब फिर उसने नाइनटीन थर्टीन, 1939 में पोलैंड पे भी हमला करना स्टार्ट कर दिया, वहाँ पे लड़ाई छेड़ दी और फ्रांस और इंग्लैंड के जिसमें फ्रांस और इंग्लैंड में लड़ाई हो गई। इवेंचुअली ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर में ये तब्दील हो गया और सितंबर 1940 में एक ट्री पार्टी पैक्ट हुआ जिसमें Germany, Italy, Japan he attack the Soviet, इन्होंने फिर उन्होंने जून 1941 में सोवियत संघ पे अटैक करा। This was his historic blunder when Japan extended support. फिर जापान ने हिटलर को सपोर्ट करा और यूएस जो था वो पहले यूएस ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एंटर किया और उसने यूएस ने जापान के को शहर हिरोशिमा और नागासाकी पे बॉम्ब ब्लास्ट कर दिया और उस और बॉम्ब उस बॉम्ब का इफ़ेक्ट आज तक भी पड़ता रहा। और ये वॉर मई 1945 में हिटलर हार गया इसमें और हिटलर की डिफीट के साथ ये वॉर भी एंड हो गया। Once in the power, Nazis quickly began to implement an exclusive racial community of pure Nordic uh, Aryan German by eliminating all those who are seen undesirable like other race, unhealthy and other communities. अब नाजीज ने क्विकली जो थे वो रेशियल कम्युनिटी भी इम्प्लीमेंट करने लगे कि जो भी दिखने में ठीक नहीं लगता, जो वो भी जो कोई अनहेल्थी है यानी ठीक नहीं रहता, बीमार रहता है। अंडर the यूथेनेसिया प्रोग्राम यानी यूथेनेसिया प्रोग्राम के अंडर जो बहुत सारे जो जर्मन्स थे उन्हें मार दिया गया। जो हमने स्टार्टिंग में चैप्टर पढ़ा था ज्यूज जो remain the worst suffered in Nazi Germany यानी नाजी जर्मनी में जो ज्यूज थे उन्हें तो बहुत ज़्यादा बुरी हालत करवा दी गई। उन्हें stereotyped as a killer of Christ and unsure who lived in separated mark called ghettos जो उन्हें गेटोज में डाल दिया सबसे पहले तो। For Hitler the only solution was through the total elimination. Hitler के हिसाब से जो ये था, इनका सॉल्यूशन ये था, जो ज्यूज थे वो अपाहिज लोग थे, हिटलर के हिसाब से यही था कि उनका टोटली खात्मा कर दिया जाए, एलिमिनेट कर दिया जाए। The Nazis terrorised और pauperised and segregated the Jews. और फिर नाजी ने भी, जो नाजी आर्मी थी उसने भी यही सोचा। The next phase aimed at concentrating them, eventually killing them in gas chamber in Poland. और नेक्स्ट फेज यही था कि उन्होंने ये सोचा कि उन्हें एक साथ ले जाया जाएगा और गैस चैम्बर में पोलैंड में मार दिया जाएगा, यानी गैस चैम्बर में डाल के मार दिया जाएगा। अब उस गैस चैम्बर का क्या होता था, ये जो वो गाड़ी है जो गैस चैम्बर्स तक ले जाती थी, this one is a freight can use for depot use on that chambers. जो हिटलर है वो ये सोचता था कि जो अपाहिज लोग हैं वो देश के कुछ कर तो सकते नहीं हैं, तो उन्हें मार दिया जाए। तो वो गैस चैम्बर एक घर टाइप सा होता था, एक फैक्ट्री टाइप से होती थी, उसके अंदर गैस जो है वो फैला दी जाती थी। एंड दो दिन के अंदर ही, एक दो दिन के अंदर ही जो लोग थे, जो जितने भी उस गैस चैम्बर के अंदर बंद हो जाते थे वो सब मर जाते थे, बस उनके जूते और कपड़े बचे जाते थे। अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे कुछ एरियाज़ दिखाए जाएंगे आपको जो कि यहाँ पे हमला हुआ था। तो पोलैंड, ऑस्ट्रिया, जर्मनी, ये सारे आप इन्हें देख सकते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं। Which organisation were form by the Hitler to increase control in Germany? कौन सा ऑर्गेनाइजेशन हिटलर के द्वारा बनाया गया था कि वो जर्मनी में कंट्रोल कर सके? तो एक National Socialist German Worker Party या नाजी पार्टी बनाई गई थी जो कि मास मूवमेंट जर्मनी में यूज़ कर सके, जो कि 1933 से 1945 तक एडोल्फ हिटलर की लीडरशिप में हुई थी और फिर 1889 से 1945 तक।
नेक्स्ट है question number two, who according to the Nazis were the undesirable. तो uh, किसे नाजीज ने किसे अनडिजायरेबल बोला था? तो Nazis wanted to create an exclusive racial community. अब नाजीज जो थे वो एक एक्सक्लूसिव रेशियल कम्युनिटी बनाना चाहते थे। बाय फिजिकली वो सबको ख़त्म, सबका खात्मा कर देना चाहते थे जो कि अनडिज़ायरेबल है, जो ना तो ठीक से चल सकते हैं या ज्यूज़ को उन्होंने ख़त्म करा। Un un the undesirable races were, जो अनडिज़ायरेबल रेसेस थे वो ज्यूज़ थे, जाइपीज थे, ब्लैक लोग थे, रशियन थे, पोल्स थे और हैंडीकैप जर्मन, उन्हें भी उसने मार देने की सोची। नेक्स्ट है question number third, which country were invaded by Hitler. तो हिटलर के अकॉर्डिंग कौन कौन सी कंट्री इन्वेड करी गई थी? तो अगर हम उसे मैप में देखें तो एक तो पोलैंड करी गई थी और एक ऑस्ट्रिया, इन दोनों पे हमला करा था, हमने अभी ऊपर पढ़ा। बाकी आप इसके नेम्स भी लिख लेंगे। Germany defeated and invaded Poland, यानी जर्मनी जो थी वो हारी गई थी पोलैंड को। उन्होंने सितंबर 1939 में अटैक करा था। डेनमार्क को 1940 में, नॉर्वे को 1940 में अप्रैल में ही, बेल्जियम को 1940 मई में, नीदरलैंड को 1940 मई में और लुक्सेमबर्ग को 1914 मई में ही, फ्रांस को 1914 मई में और युगोस्लाविया को अप्रैल 41 में और ग्रीस को अप्रैल 41 में। तो ये कुछ कंट्रीज थी जो कि हिटलर के द्वारा कब्जे में ले आए, लेके आ गई थी। नेक्स्ट है question number fourth, how were the Jews treated by Nazis. यानी जो अपाहिज लोग थे, ज्यूज थे, वो नाजी के द्वारा कैसे ट्रीट करे जाते थे? तो Jews remains the worst suffered in Nazi army Germany. जो ज्यूज थे वो बहुत ज़्यादा बुरी हालत कर दी गई थी नाजी जर्मनी ने। उन्हें stereotype as a clear Christ organise कर दिया था कि उन्हें एक सेपरेटली गेटोज में रखा गया था। हिटलर यही चाहता था कि उसका एक ही सॉल्यूशन था कि इन्हें टोटल एलिमिनेट कर दिया जाए, यानी इन सब का खात्मा कर दिया जाए। अब नाजी टेरिटरीज ने उसकी बात मानी और ज्यूज़ को मार देने का प्लान बना लिया और यही नेक्स्ट फेज यही बनाया कि वो इवेंचुअली गैस चैम्बर में उन्हें डाल के पोलैंड में मार देंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, और जो नहीं भी जाना चाहता था उस गैस चैम्बर में उसे वो जला के मार देते थे, आ, या उस भागने की कोई कोशिश करता था तब भी उसे मार देते थे। तो यही पर वो मर तो जाते ही थे। तो ये हिटलर ने करा। अब स्टार्टिंग में तो हिटलर ने इतने सारे स्पीच दी और अपने इतने वादे किए, बट आप देखिए एज अ विलन के तौर पे हुआ है, सबको लगा कि वो हीरो बन के आया, उसको सबको ज़िंदगी संवार देगा, बट वो था वो villain. Hitler as a villain का रोल उसने निभाया था, क्योंकि उसने ऐसे ऐसे रूल्स बना रहे था, वो लोगों को ही मार दे रहा था।
तो वो हम नेक्स्ट वर्कशीट में भी देखेंगे। अब आपने कोई डिस्क्रिमिनेशन अपने आसपास देखा है? What efforts do you what do you do eradicate it, यानी uh, आपने कोई भी भेदभाव देखा है अपने आसपास और कौन-कौन से एफर्ट्स आपने इसे ठीक करने के लिए करे हैं? तो यस, मेरे एरिया में मैंने डिस्क्रिमिनेशन देखा है गर्ल्स और बॉयज़ का। बॉयज़ को डे जो गर्ल्स हैं उन्हें देर रात तक बाहर जाने की अलाउड नहीं होता। Girls are usually not allowed to reach home late, यानी उन्हें लेट आने के लिए भी मना होता है कि वो लेट आएंगी तो वो आइंदा से जाएंगी नहीं, बिकॉज ऑफ द सराउंडिंग, यानी अपने आसपास की सोसाइटी की वजह से, क्योंकि उनके अराउंड जितने भी हैं वहाँ पे मना है। All makes poster and play street play for the same because it is only who can change the guide our mind, यानी हमें पोस्टर बनाने चाहिए, हमें स्ट्रीट प्ले करना चाहिए, यानी जो रो रोल प्ले होता है, नुक्कड़ नाटक वगैरह होते हैं, वो हमें करने चाहिए, स्ट्रीट प्ले करना चाहिए, क्योंकि और हमें ये शो करना चाहिए कि दोनों ही सेम होते हैं और रूल दोनों के लिए सेम होने चाहिए और दोनों ही चेंज, और जिससे हम लोगों का माइंड भी और गाइडेंस भी चेंज कर सकते हैं। तो ये थी आपकी आज की वर्कशीट। आई होप आपको अच्छे से वर्कशीट समझ आ गई होगी। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching, bye bye guys.